पराठा किसको नहीं पसंद, और वो भी कोई भी स्टफिंग पराठा हो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो चलिए आज बना लेते हैं। ऐसे कोई नहीं है जिसे ये पराठा पसंद नहीं है। तो मैंने इधर गेहूं के आटा ले लिया है और आटा में डालना है टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और ढेर सारे कसूरी मेथी मैंने इधर ऐड कर दिया है। इससे ना फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब इसमें ऐड करेंगे ऑयल, आप चाहे तो घी भी ऐड कर सकते हैं। तो रिफाइंड ऑयल मैंने इधर ऐड किया है और अच्छे से मिक्स करना है, बहुत ही अच्छे से मिक्स करेंगे। मैन अच्छे से होने से ना ये पराठा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। दो तीन मिनट तक अच्छे से मल मल के मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद इसमें ऐड करना है पानी, और पानी ऐड करके एक सॉफ्ट डो लगा के रेडी करेंगे। तो मैंने इसमें अजवाइन ऐड नहीं किया है, आप चाहे तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए एकदम कम समय में डो है बिल्कुल रेडी। अब इसे ना पंद्रह से बीस मिनट तक ऐसे ही रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे तो ये आटा बहुत अच्छे से सेट हो जाएगा। तो देखिए परफेक्ट आटा लगा के रेडी हो चुके हैं। अब इसे ढक देते हैं और ढक के साइड करके रख देते हैं। तो चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। इधर मैंने ले लिया है उबले हुए आलू। पहले आलू को मैंने उबाल के रखा था। इसके साथ प्याज, धनिया पत्ती, हरी मिर्च को मैंने बहुत ही बारीक करके चॉप कर लिया है। आलू चाहे तो आप ना ग्रेट भी कर सकते हैं। इधर मैंने एक फोर्क ले लिया है और फोर्क के मदद से एकदम मैश कर लेना है कि इसके अंदर कोई भी लम्स ना रहे। तो फोर्क से अगर मैश किया जाए तो आलू में ज़्यादा लम्स बिल्कुल नहीं रहते हैं। तो आप आराम से पराठा में स्टफिंग भर सकते हैं, कोई भी लम्स नहीं रहने से आप आराम से इसे बेल भी सकते हैं। और हल्का फुल्का जो छोटे मोटे लम्स रहेंगे उसे खाने में अच्छा लगेगा मुंह में आने से। अब इसमें ऐड किया है मैंने चॉप्ड किया हुआ धनिया पत्ती, एक मीडियम साइज़ के प्याज और इसी के साथ चार से पाँच हरी मिर्च चॉप किया हुआ। आप जितना तीखा पसंद करेंगे उसी हिसाब से हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर मैंने ऐड किया है धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। इसके साथ बस थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसके साथ मैंने ऐड किया है चाट मसाला। चाट मसाला से बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा। और इसे चलिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। कसूरी मेथी मैंने ऐड नहीं किया है क्योंकि आटा में ऑलरेडी कसूरी मेथी ऐड कर दिया है, तो आप चाहे तो आलू में भी ऐड कर सकते हैं। तो अच्छे से मिक्स कर लिया है और आलू को ना एकदम अच्छे से ठंडा कर लेना है। गरम गरम आलू स्टफिंग मत कीजिएगा, नहीं तो आलू जब पराठा बेलेंगे ना तो आलू स्लिप करके बाहर आ सकता है, तो इसीलिए आलू को अच्छे से ठंडा करने के बाद ही हम स्टफिंग भरेंगे। तो आलू बहुत पहले मैं उबाल के रखी थी, ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब इसमें से बड़ा बड़ा सा लोई तोड़ना है और ऐसे कटोरी का शेप दे दे देना है और इसमें भरना है ढेर सारे आलू। और ढेर सारे आलू डालने के बाद थोड़ा सा फिसलने का प्रॉब्लम रह ही जाते हैं, तो धीरे धीरे आलू को हल्का हल्का प्रेस करना है और इसे बंद करते जाना है। ज़्यादा हड़बड़ाने से आलू फिसल सकते हैं। सबसे अच्छा aloo paratha बनते हैं नया आलू से, तो नया आलू एकदम फिसल के बाहर नहीं आते हैं। तो आप धीरे धीरे स्टफिंग भरेंगे ना तो बहुत अच्छे से स्टफिंग भर जाते हैं। स्टफिंग मैंने भर भर के डाला है कि पराठा जब हम खाए तो आलू थोड़ा सा दिखे, मतलब समझ में आए कि ये aloo paratha है। बहुत पतला करेंगे ना तो समझ में आएगा ही नहीं कि स्टफिंग पराठा ये मतलब आलू के पराठे हैं। तो आलू के पराठे भर भर के आलू डालने से खाने में सच में बहुत अच्छा लगता है। मतलब aloo paratha हो और आलू का टेस्ट अच्छा ना हो, समझ में ना आए तो मज़ा नहीं आता है। तो आलू समझ में आए ऐसा करके पराठा बनाने से खाने में भी अच्छा लगता है और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। तो देखिए मैंने आटे में स्टफिंग भर लिया है। अब चलिए बेल लेते हैं। तो इसे सूखे आटा में ऐसे डीप करना है और सूखे आटा अच्छे से लगाने के बाद ना इसे हल्का हल्का हाथों से प्रेस करना है और फैलाते जाना है। इसे फैलाने के बाद ही हल्का प्रेस करके बेलेंगे, बहुत जल्दबाजी नहीं करना है, तब ये फट भी सकते हैं क्योंकि ये आटे का है। मैदा से आप करोगे ना तो आप बिल्कुल आराम से कर सकते हैं, ये बिल्कुल फटते नहीं है। और अगर हल्का फुल्का फट भी जाए ना तो कोई भी दिक्कत नहीं है, घी का टेस्ट अंदर तक चला जाएगा तो खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए पहले अलट पलट के ऐसे सूखा सेक लेंगे, उसके बाद ऐड करेंगे घी। आप चाहे तो ऑयल से भी सेक सकते हैं, घी से सेकने से टेस्ट बढ़िया आता है, तो इसीलिए मैंने घी का यूज़ किया है। और फ्लेम को रखना है एकदम लो टू मीडियम, ज़्यादा तेज़ नहीं करना है, नहीं तो ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से पकेंगे नहीं। और ये पराठा हल्का सा मैंने मोटा ही रखा है और एकदम लो टू मीडियम में इसे सेकेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी भी बनेंगे। धीरे धीरे जितना धीरे आप इसे सेकेंगे उतना ही ज़्यादा क्रिस्प बन के ये पराठा रेडी होंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छे से ये फूल रहे हैं, हल्का सा ये फट गया था फिर भी देखिए ये एकदम अच्छे से फूल रहे हैं। तो ऐसे फूली फूली पराठा खाने में सच में बहुत अच्छा लगता है। और फूलने का मतलब है जो अंदर वाला स्टफिंग है ना वो चारों तरफ बहुत अच्छे से स्प्रेड हो चुके हैं।
अगर आपको स्टफिंग भरना नहीं आता है तो आप एक रोटी बेल लीजिए, फिर आलू को चम्मच या नाइफ़ के मदद से अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। फिर दूसरा रोटी बेल के उसके ऊपर ऐसे रख के साइड्स वाला पोर्शन को अच्छे से बंद कर दीजिए। तो देखिए पराठा बहुत अच्छे से सेक चुके हैं। इसे चलिए निकाल लेते हैं और सेकंड पराठा भी चलिए सेक लेते हैं। तो एकदम प्यार से धीरे धीरे सेकना है। धीरे धीरे सेकने से क्या होते हैं ना, पराठा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप एक पराठा जल, जल्दी जल्दी सेकिएगा और एक पराठा एकदम टाइम लेके धीरे से सेकिएगा। देख देखिएगा दोनों में टेस्ट का डिफरेंस बहुत रहते हैं। ये पराठा के साथ कोई भी सब्जी का ज़रूरत नहीं है। अगर आपका घर में कोई भी सब्जी ना हो तो ऐसे सिंपल aloo paratha बना लीजिए और आराम से आप एंजॉय कर सकते हैं। और अभी बारिश भी हो रही है, बीच बीच में ठंडा का मौसम हो जा रहा है, तो ये मौसम में कोई भी तला हुआ चीज़, पराठा हो पूरी हो, सच में खाने में बहुत अच्छा लगता है। तो देखिए ये पराठा भी बहुत अच्छे से फूले हैं। पराठा बनाने के बाद ऐसे गोल गोल फूलने से बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए ये भी निकाल लेते हैं। एकदम परफेक्ट पराठा बनके रेडी है। तो आप चाहे तो एक एक करके सेक के भी परोस सकते हैं। मैंने इसे बहुत प्यार से समय लेके एकदम बढ़िया से सेके हैं। इसके साथ आप थोड़ा सा सूजी भी मिला सकते हैं, एकदम बारीक सूजी मिला सकते हैं, उससे ये और क्रिस्पी बनेंगे। सूजी मिलाने से क्रिस्पनेस ज़्यादा आते हैं, तो आप इसमें सूजी भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने इधर सूजी का यूज़ नहीं किया है, तो ऐसे ही आप देख के समझ सकते हैं कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्प बने हैं। तो चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं और दो पराठा सेकने के बाद। तो देखिए इधर पराठा मैंने सेक लिया है, बहुत ही प्यारा बना है। तो अब इसे चलिए खोल के भी आपको दिखाएंगे कि अंदर में कैसे आलू स्प्रेड किया है। तो देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है। इसके साथ कोई भी अचार ले लीजिए या दही ले लीजिए या कुछ भी नहीं तो भी चलेगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर से एक लाइक कीजिए और लाइक करके मेरे साथ ऐसे ही बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट और एक न्यू रेसिपी के साथ। आज के लिए बस इतना ही, चलते हैं, बाय बाय।